Hello everyone, my name is Piyush and welcome to oops with Java series. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं access modifiers. Access modifiers क्या होते हैं, हमें उनकी ज़रूरत क्यों होती है। तो इस वीडियो में हम सब समझने वाले हैं access modifiers होता क्या है। नेक्स्ट वीडियो में हम उनको कोड में देखने वाले हैं, like how we can code the access modifiers. तो देखते हैं access modifiers क्या होते हैं, ठीक है। तो एक्सेस, करेक्ट, access modifier. तो अगर हम access modifiers की बात करें तो नाम से पता लग रहा है दैट किसी एक्सेस को, एक्सेस को मॉडिफाई करना, ठीक है। अब ये एक्सेस क्या होता है? सी, अगर तुम कहीं जाते हो, हर चीज़ का ना कुछ एक्सेस होता है। कोई चीज़ें तुम्हें पब्लिकली एक्सेसिबल होती हैं, कोई चीज़ों के लिए तुम्हें पासवर्ड चाहिए होता है। अगर तुम एटीएम में जाते हो, करेक्ट, एटीएम के अंदर जाना, एटीएम मशीन को एक्सेस करना पब्लिक है, बट तुम्हें खुद का अकाउंट एक्सेस करने के लिए तुम्हें पासवर्ड चाहिए होता है। तो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं? Access, correct. अब access modifier क्या होता है और java में इसका क्या काम, वो चीज़ को समझते हैं। तो अभी तक हमने एक चीज़ समझा दैट हमारे पास एक क्लास होती है, ठीक है, हमें पता है क्लास क्या होती है, एंड क्लास के अंदर दो चीज़ें होती हैं। तो हमने देखा एक तो होता है क्लास के अंदर मेंबर्स और दूसरा क्या होता है क्लास के अंदर मेथड्स, करेक्ट। अब ये जो मेंबर्स हैं, अभी तक हम क्या कर रहे थे, मेंबर्स बना रहे थे, बट यार ये मेंबर्स जो थे ना वो पब्लिकली एक्सेसिबल थे, करेक्ट, कोई भी एक्सेस कर सकता था, which is not a not a good practice, ठीक है। तो आपके मेंबर्स को पब्लिक रखना is not a good access, नहीं तो क्या होगा, कोई भी उसके ऊपर रीड एंड राइट कर सकता है। तो यूजिंग this access modifiers ना, हम इन मेंबर्स का और इन मेथड्स का एक्सेस मॉडिफाई कर सकते हैं। समझते हैं कैसे? हमारे पास बेसिकली java में, हमारे पास java में तीन तरह के three types of access modifier होते हैं। कौन कौन से? हमारे पास एक तो होता है पब्लिक, एक हमारे पास होता है प्राइवेट, एंड लास्ट होता है प्रोटेक्टेड, ठीक है। इसका मतलब समझते हैं, अगर आप किसी मेंबर को पब्लिक बनाते हैं, अगर आप किसी डेटा मेंबर को या फिर आप किसी मेथड को क्या बनाते हैं पब्लिक, तो उसको आप अपनी क्लास के बाहर जैसे मर्जी एक्सेस करो, जो हम अब तक करते आ रहे थे। हमने डॉग में एक वो बन-, हमने एक एनिमल क्लास बनाई थी जिसमें हमारे पास एक मेंबर था नेम, करेक्ट, और मैंने क्या किया था यार, इस नेम को बाहर से एक्सेस करके चेंज कर दिया। हमने अपनी मेन क्लास में क्या किया, डॉग का ऑब्जेक्ट बनाया और मैंने लिख दिया डॉग डॉट नेम टफी, तो पब्लिकली एक्सेसिबल था, विच इज़ not right, ठीक है। एग्जाम्पल लो, कल को तुम्हारे पास एक क्लास है बैंक अकाउंट, ठीक है, तुमने ना मल्टीपल लोगों के बैंक अकाउंट्स बनाए। अब इसके अंदर तुम्हारे पास एक मेथड हो सकता है पासवर्ड, करेक्ट। यार तुम पासवर्ड को पब्लिक कर रहे हो, यार मैं क्या करूँगा, system dot out dot println लगाऊंगा, किसी भी ऑब्जेक्ट का पासवर्ड देख लूँगा, विच इज़ not correct. तो पब्लिकली क्या होता है कि तुम क्लास के बाहर से उसको जैसे मर्जी रीड और राइट कर सकते हो। अगर मैं उसको प्राइवेट कर देता हूँ, ठीक है, प्राइवेट जो कि मोस्ट कॉमनली हमें करना चाहिए। प्राइवेट क्या करता है, अगर तुम्हारे पास कोई डेटा मेंबर है जो क्या है, प्राइवेट है, तो तुम उसको क्लास के अंदर से तो एक्सेस कर सकते हो, क्लास के अंदर, लेकिन क्लास के बाहर तुम उसको एक्सेस नहीं कर सकते। इसका मतलब समझते हैं कैसे। हमने एक चीज़ देखी थी कंस्ट्रक्टर्स, ठीक है, मैं एक बार इसको इरेज कर देता हूँ। तो हमने एक तो हमने एक चीज़ समझी थी कंस्ट्रक्टर्स, ठीक है। तो सपोज मेरे पास एक बैंक अकाउंट करके एक क्लास है, करेक्ट, ये बैंक मेरी क्या है, क्लास। इसके अंदर मैंने एक पासवर्ड रखा, ठीक है, पासवर्ड जिसको मैंने क्या कर दिया, प्राइवेट कर दिया। अब प्राइवेट करने से क्या होगा, एक क्लास के बाहर तो कहीं पर भी एक्सेसिबल होगा नहीं, बट मुझे इस पासवर्ड को सेट करना है। तो मैं क्या करूँगा, लेट्स से मेरे पास यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर है, ठीक है, तो मैं इस कंस्ट्रक्टर के अंदर बोल सकता हूँ यार पासवर्ड इक्वल्स टू 123, ठीक है। ये बिल्कुल सही है क्योंकि प्राइवेट मेथड्स क्या होते हैं, क्लास के अंदर एक्सेसिबल होते हैं। तो क्लास के अंदर लेट्स से हमारे पास एक और फंक्शन है जो क्या करेगा, जैसे हमारे पास एक फंक्शन है चेंज पासवर्ड, ठीक है, और ये फंक्शन क्या है, पब्लिक। ध्यान से समझना इस चीज़ को, ये फंक्शन क्या है, पब्लिक, और ये चेंज पासवर्ड क्या करेगा ना, हमारे पासवर्ड को जो कि प्राइवेट है, ये क्या है, प्राइवेट, को चेंज कर देगा लेट्स से 456। तो अब अगर मुझे खुद का पासवर्ड चेंज करना है ना, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इसको डायरेक्टली तो एक्सेस कर नहीं सकता, बाहर जाके I can not say bank account dot password equals to one two three, error आ जाएगा, ठीक है। So what I से, आई से बैंक जो भी मेरा ऑब्जेक्ट है डॉट, और इस फंक्शन को मैं कॉल कर सकता हूँ। So I say change password, तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली मेरा पासवर्ड चेंज हो जाएगा, करेक्ट। लेकिन इस पासवर्ड को मैं अभी भी एक्सेस नहीं कर सकता बिकॉज प्राइवेट है, लेकिन ये फंक्शन कर सकता है एक्सेस। रीज़न, क्योंकि ये फंक्शन क्लास के अंदर है, ठीक है। तो पब्लिक को आप क्लास के बाहर एक्सेस कर सकते हो, प्राइवेट को आप क्लास के बाहर एक्सेस नहीं कर सकते। तो पब्लिक समझ आ गया, प्राइवेट समझ आ गया, प्रोटेक्टेड हम अभी नहीं समझने वाले, प्रोटेक्टेड हम समझेंगे जब हम इनहेरिटेंस पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी आपको पता होना चाहिए access modifiers में प्राइवेट कैसे काम करता है, जो सिर्फ क्लास के अंदर एक्सेस होता है, और पब्लिक कैसे काम कर सकता है, जिसको हम कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, पब्लिक, ठीक है, जिसको हम कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, रीड राइट कुछ भी कर सकते हैं। Private within the class, public anywhere in our code. So this was a very basic overview and a theoretical overview of access modifiers, ठीक है। Java में access modifiers क्या होते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको कोड में देखने वाले हैं कि हम कोड में access modifiers के साथ कैसे कर सकते हैं, एंड थोड़ा सा हम प्ले अराउंड करने वाले हैं using this access modifiers. So मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye, take care.